Hello traders, welcome to my channel. My name is abhaypatil, back with new strategy video. So इस स्ट्रैटेजी वीडियो में हम सीखेंगे एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी जो एक कैपेबल है बहुत बड़ा मूव कैप्चर करके देने की। तो देखो, बहुत लोग बोलते हैं strategies are overrated, I agree, क्योंकि क्या होता है, लोगों को लगता है स्ट्रैटेजी मिल गई मतलब हो गया काम ख़त्म, अब बहुत बड़े प्रॉफिटेबल बनेंगे। बट आपको समझना चाहिए एक स्ट्रैटेजी होता है वो पार्ट ऑफ प्रोसेस होता है, यानी ये पार्ट ऑफ बॉडी होता है जो कि क्रूशियल होता है, बट उसके साथ साथ सारे बॉडी के फंक्शन वर्क करना भी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आपको ये स्ट्रैटेजी आ गई, इसके साथ साइकोलॉजी अच्छी चाहिए, इसके साथ माइंडसेट अच्छा चाहिए, रिस्क मैनेजमेंट अच्छा चाहिए, मार्केट की समझ अच्छी चाहिए, ट्रेंड को समझना ज़रूरी है, तब जाके वो स्ट्रैटेजी यूज़ करके आपको अच्छा प्रॉफिट मिलता है और उस स्ट्रैटेजीज़ का भी एक विन रेट होता है। या बोल सकते हो अगर हमेशा एक स्ट्रैटेजी पे हंड्रेड परसेंट टारगेट देना शुरू करेगा तो जस्ट इमेजिन कोई स्ट्रैटेजी मतलब जो भी बनती है, ठीक है, वहाँ पे क्या होता है, हम उस स्ट्रैटेजी में बायर सेलर दोनों होते हैं। कुछ लोगों को लगता है वहाँ से मार्केट गिर सकता है कुछ लेवल से, और कुछ लोगों को लगता है मार्केट वहाँ से ऊपर जा सकता है। जब तक ये बिलीव है लोगों में तब तक मार्केट में मार्केट वर्क करेगा, प्राइस एक्शन वर्क करेगा, बिकॉज एक का लॉस तो एक का प्रॉफिट, यानी बायर को जब तक लगेगा यहाँ पे ऊपर जाएगा तभी मार्केट गिर पाएगा, और जब सेलर को लगेगा मार्केट नीचे गिरेगा तभी मार्केट ऊपर जा पाएगा। और अगर सबको एक साथ लगने लगा कि मार्केट नीचे गिरेगा तो फिर वहाँ पे खरीदेगा कौन, और कोई खरीदेगा नहीं तो मार्केट गिरेगा कैसे। तो एक सिंपल you know maths है, क्योंकि market is a zero sum game. So her strategy का इसलिए एक परसेंटेज के साथ आता है, विन रेट के साथ आता है। अगर कोई मार्केट में बोलता है हंड्रेड परसेंट स्ट्रैटेजी वर्क करती है, वो आपको बेवकूफ़ बना रहा है, ठीक है। इस स्ट्रैटेजी के आप कुछ बोलते हैं सर इसका परसेंटेज बताओ, कोई मतलब ऐसे गिनता नहीं यार इसका, अ, इतना इतना परसेंट होता है। लेकिन बेसिकली मैंने लास्ट जो भी ट्रेडिंग सेशन है, लास्ट आज ट्वेंटी सेवन है, लास्ट टेन डेज में देखा है ये हमेशा वर्क किया है, अ, और फेल भी जब हुआ है तब थोड़ा प्रॉफिट दिए और रिवर्सल किया है। तो उसके लिए हम कॉस्ट टू कॉस्ट जब हम वन मिनट में ट्रेड करते हैं, उसका बेस्ट पार्ट वही है कि आप वन मिनट में ट्रेड करते हो, आपको मूव आता है, और अगर आपको लग रहा है अच्छा काइंड ऑफ रिवर्सल हो सकता है, आप एंट्री जो है सेल पे ट्रेल करते हो और कॉस्ट टू कॉस्ट निकलते हो। तो जहाँ पे, अ, मैं वो भी बताता हूँ कि ये किस टाइम ऐसे, अ, काइंड ऑफ फेल हुआ है, देखते हैं। यहाँ पे मैंने बॉक्स भी बनाया और उसका रीज़न भी बताता हूँ और इस स्ट्रैटेजी को मैं अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है। सो, अ, आई गेस वीडियो बड़ा भी हो सकता है, लेकिन मुझे चाहिए कि मैं आपका ध्यान रहे। अब ये चाहता तो मैं काइंड ऑफ दो सौ तीन सौ रुपये में स्ट्रैटेजी बना के डाल देता और लोग बहुत अप्रिशिएट करते, बट अगर फ्री में दे रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि स्ट्रैटेजी ऐसी वैसी बहुत काम करती है और बहुत पावरफुल मूव्स देती है। सो ध्यान से देखना। तो और मैं आपको लॉजिक के साथ समझाऊंगा, साइकोलॉजी के साथ समझाऊंगा, तो आपको रिलेट भी कर पाओगे, क्योंकि मेरा ऐसे कोई रटे वाला नहीं रहता है। एवरी स्ट्रैटेजी मैं साइकोलॉजी बेसिस पे खुद बिल्ड करता हूँ, ठीक है। सो सी मार्केट्स में ये हर जगह एक स्ट्रैटेजी बहुत फेमस है, which is पिन बार स्ट्रेटेजी, ठीक है, एक पिन बार स्ट्रेटेजी। तो यहाँ पर आ, क्या है पिन बार हम समझते हैं। तो ये टाइप्स ऑफ कैंडल्स है, ठीक है, ये टाइप्स ऑफ कैंडल्स है। अब इस कैंडल में अगर आप देखोगे most bullish, second most bullish, normal bullish, तो काइंड ऑफ ये जो बुलिश कैंडल है उसके बॉडीज़ है और ये बेरिश कैंडल के बॉडीज़ है। बट आपको यहाँ पे एक चीज़ दिखेगी कि यहाँ ये जो इस पावर बेसिस पे ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैंडल मानी जाती है बुलिश की और ये सबसे वीकेस्ट, और यहाँ पे ये सबसे सेलिंग की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैंडल मानी जाती है और ये सबसे वीक कैंडल मानी। तो बेसिकली इसमें क्या होता है मैं आपको पहले समझाता हूँ। तो पिन बार जो कैंडल होते हैं उस पर मैंने एक वीडियो बनाया most powerful candle in trading, आप ये वीडियो जाके देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, ठीक है। तो इस कैंडल का क्या मतलब होता है, सी जब भी मार्केट ओपन होता है, ठीक है, जब भी कैंडल ओपन होती है बॉडी, वो ओपन होती है बॉटम पे, राइट, वो ओपन होती है बॉटम पे और क्लोज होती है टॉप पे, राइट। सो जब मार्केट यहाँ पे ये ओपन हो रहा है और इसको स्ट्रेंथ जब रहती है उस कैंडल में तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ ओपन हुआ और यहाँ जाके क्लोज हुआ, राइट। बट इसमें वीकनेस होती है, लीस्ट बुलिश वीकनेस होती है। सो इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे मार्केट जाता तो है ऊपर, राइट, ऊपर जाता तो है, स्ट्रेंथ से बायर्स लेकर जाते हैं, बट इसमें सेलर्स इतने स्ट्रांग होते हैं कि इसको शॉर्ट करके इसको यहाँ पर क्लोज कर देते हैं, राइट, इसको यहाँ पर क्लोज कर देते हैं। हाँ, और इसके ऐसे ये पिन बार कैंडल बोला जाता है क्योंकि इसको यहाँ पे पिन डाउन किया जाता है, मतलब ये जो बायर्स है इनको पिन डाउन किया गया, इसकी वजह से ये कैंडल बनी और स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन टॉप से आता है। अब इस स्ट्रैटेजी में मैंने क्या बनाया था, इस स्ट्रैटेजी में मैंने मोस्ट पावरफुल कैंडल, इस स्ट्रैटेजी में मैंने क्या किया था कि अगर मार्केट में एक पिन बार बनता है जिसका मतलब सेलर्स का काफ़ी यहाँ पे स्ट्रेंथ है, राइट, सेलर्स का काफ़ी स्ट्रेंथ है, मार्केट बायर्स ने ओपन किया और सेलर्स ने नीचे लाकर इसे क्लोज कर दिया। तो इस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग बेसिकली क्या होता है कि जब भी मार्केट इस पिन बार का लो क्रॉस करेगा तो मार्केट यहाँ पे ट्रेंडिंग होते जाएगा, राइट, ट्रेंडिंग होते जाएगा। और इसको अपन लाइव मार्केट में भी बताते कैसे कब हुआ ट्रेंडिंग, काइंड ऑफ ये पिन बार, अब ये पंद्रह मिनट की कैंडल है, यानी यहाँ पे अपन जो एक मिनट पे ट्रेड करते हैं उसके वैसे पंद्रह कैंडल्स बनते हैं, तो काइंड ऑफ बहुत स्ट्रांग यहाँ पे आपको स्ट्रेंथ भी मिल सकता है। सो यहाँ पे आपने जब पिन बार के लो पे क्रॉस करते से आपने एंट्री ली, स्टॉप लॉस आप इसका हाई लगा सकते हो, नो डाउट स्टॉप लॉस यहाँ पे थोड़ा बड़ा दिखेगा फिफ्टीन मिनट पे, बट अगर आप एक रेजिस्टेंस प्रॉपरली ड्रॉ करके you know properly trade देखोगे तो आपको यहाँ पे अब यही चीज़ें पार्ट ऑफ मैनेजमेंट में आता है कि पिन बार का लो क्रॉस हुआ, ये टारगेट हिट हुआ, सपोर्ट आया, रेजिस्टेंस हिट किया, फिर जाके बहुत बड़ा टारगेट हिट किया। सो काइंड ऑफ यहाँ से यूजुअली जब भी ये आता है रिवर्सल आते हैं, राइट। तो जैसे मार्केट ऊपर जा रहा था, ऊपर जा रहा था, एक पिन बार बना और रिवर्सल आया। अब रीज़न क्या है इसके रिवर्सल आने का, थोड़ा इस कैंडल को हम थोड़ा समझते हैं। ये जो है बहुत बड़ी ट्रैप के अंदर आती है कैंडल, because यहाँ पे बायर्स जो है वो ट्रैप होते हैं, ये जो बायर्स है वो ट्रैप होते हैं। बिकॉज आप जस्ट इमेजिन करो ये रेजिस्टेंस है, आपने यहाँ पे ये कैंडल ओपन हुई, इसको ग्रीन को मैं ये ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और ये रेजिस्टेंस लेवल, आपने इधर बाय किया। अब मार्केट क्या करता है, ऊपर जा रहा है जा रहा है जा रहा है जा रहा है, रेजिस्टेंस क्रॉस किया, आप क्या करते हो, एग्रेसिवली बाय करना शुरू करते हो, राइट। रेजिस्टेंस क्रॉस हुआ, बाय करो बाय करो बाय करो। अब मार्केट क्या करता है, यहाँ से जाते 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 ऊपर और आप एग्रेसिवली बाय कर रहे हो, बट फिर क्या हो जाता है, मार्केट जैसे ही क्लोजिंग कैंडल होने लगती है, यहाँ पर जो कैंडल आपको लगता है ऐसे बननी चाहिए वो बनकर आती है कुछ इस तरीके से, राइट, इस तरीके से। इसका मतलब क्या हुआ, आप फंस चुके, आपने जो सोचा एक ब्रेकआउट कैंडल है वो एक पिन बार बन गई और ये विक में आपके बाइंग पोजीशन फंसे थे, और जैसे ही मार्केट इसका लो क्रॉस करता है ये ओपन का मार्केट क्रैश होने लगता है, बिकॉज यहाँ पे जो बायर्स है वो फंस चुके हैं, वो ट्रैप हो चुके हैं। जो सोच रहे थे ब्रेकआउट होने वाला है वो पिन बार बन के इस रेजिस्टेंस के नीचे क्लोजिंग दे देता है, बिकॉज रेजिस्टेंस के नीचे क्लोजिंग देता है, सेलर्स ने इसको नीचे गिरा दिया, तो मार्केट जैसे इसका लो क्रॉस होता है बहुत क्विकली गिरने लगता है। सो ये बेसिकली पिन बार स्ट्रेटेजी है। बट अब हो सकता है चीज़ें जब भी कॉमन हो जाती है ना वो काइंड ऑफ वर्क करना बंद करती है, या वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग ट्रैप होना लगते हैं। देखो अभी आपको सबको पता है inside candle strategy, inside candle में जो दबी जब भी मार्केट में एक कैंडल बनती है, एक हॉल्ट कैंडल बनती है और दूसरी कैंडल लो क्रॉस होती है तो मार्केट रैली करने लगता है, ये इनसाइड कैंडल है। बट बेसिकली आजकल देखो कि बहुत ज़्यादा बार ये इनसाइड कैंडल पे जो मार्केट है बहुत ज़्यादा टाइम एसएल खा रहा है, राइट। बिकॉज बेसिकली वही है, जो भी कॉमन होते जाता है वो प्रिडिक्टेबल होता है, लोग ज़्यादा एंट्री वहाँ पे करते और बिग प्लेयर्स वहीं पे आपका स्टॉप लॉस हंट करते। तो कहीं ना कहीं pin bar no doubt work भी करता है, बट जैसे कि मैं आजकल देख रहा हूँ इसके ट्रैप्स काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं, इसमें जो ट्रैप्स है काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं, और आप इसको क्या एज ए एस एल लेते हो। अब ये पिन बार है, इसका लो क्रॉस किया, लो क्रॉस किया और you know reverse हो गया, अरे यार मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, मैंने क्या गलत किया, ऐसा हो जाता है। बट जस्ट इमेजिन अगर आप इसको ट्रैप की तरह देखना शुरू करोगे और इमेजिन करो जब ये पिन बार पे लोग आते हैं, जो बायर्स यहाँ पे एंटर किए, जिन्होंने ये ऐसा स्टॉप लॉस, ये जो कैंडल बनी नीचे, फिर इसका लो क्रॉस किया और फिर सेलर्स भी एंटर हो गए, मतलब यहाँ पे मार्केट ने कितनी लिक्विडिटी क्रिएट कर रहा है। एंड जस्ट इमेजिन मार्केट यहाँ पे इतने सारे सेलर्स को इस लो के नीचे बुला के काइंड ऑफ ब्रेकआउट दिखा के ऊपर चले जाता है, कितने लोगों का एसएल हिट होता है, बिकॉज सबको पिन बार स्ट्रेटेजी पता है, इतने लोगों का एसएल हिट होता है और यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग आ जाती है। और वाइस वर्सा जब मार्केट ऐसा पिन बार बनाता है और यहाँ पे बायर्स को इन्वाइट करता है और रिवर्सल आता है, ट्रैप होता है और यहाँ पे लोगों की एसएल हंट होते हैं और एक लॉन्ग अनवाइंडिंग शुरू हो जाती है। तो ये स्ट्रैटेजी में बेसिकली क्या होता है, लिक्विडिटी जो है मार्केट में रिटेलर्स की लिक्विडिटी को आती है और इस लिक्विडिटी के बेसिस पे मार्केट ट्रेंड करता है। तो जस्ट आपको अगर आप ये ट्रेडिंग को ऐसे सोचोगे ना कहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग एंटर कर रहे हैं और कहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों के स्टॉप लॉस हिट हो रहे हैं, बहुत गेम इजी हो जाएगा अंडरस्टैंड करने के लिए। सो, चलो स्टार्ट करते हैं। बहुत you know आपको बेसिक समझा दिया, थ्योरी समझा दिए। अब मैं ये जितने इस पिक्चर में एक रीसेट करता हूँ, जितने इस चार्ट्स में रीसेट करने हैं, जितने मुझे सेटअप्स दिखे, जहाँ जहाँ पिन बार दिखा वहाँ पे मैंने ये मार्किंग्स किए। Let's start. अब सबसे पहले जो पहला पिन बार बना वो था यहाँ पे। अब मैं इसको पंद्रह मिनट पे बता रहा हूँ बिकॉज पंद्रह मिनट पे ये ज़्यादा एफिशिएंटली काम करेगा। वन मिनट और इस पे भी करता है, बट पंद्रह मिनट पे you know better रहेगा ट्रेंड समझने के लिए। अगर पंद्रह मिनट पे वो बनता है तो बाद में आप टाइम फ्रेम कोई भी स्विच कर सकते हो, या डेली पे बनता है, वीकली, मंथली। देखो कैंडल, आप मुझे बताइए पंद्रह मिनट की कैंडल है क्या एक मिनट पे भी यही कैंडल बन, ऐसे ही कैंडल बनते हैं? एक मिनट पे भी पिन बार बनते हैं, ठीक है, एक मिनट पे भी पिन बार स्ट्रेटेजी का you know move आया, फेल हुआ, क्रैश हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद मंथली पे जाओ, मंथली पे भी कैंडल्स बनते हैं, मंथली पे भी आपको दिखेगा, देखो ये पिन बार मंथली पे भी बन रहा है। सो कैंडल्स जो है वो कांस्टेंट रहते हैं। ये कैंडल देखो पिन बार का लो क्रॉस हुआ, लो क्रॉस होते से मार्केट ये कोविड का क्रैश कर गया, जैसे पिन बार का लो क्रॉस हुआ। तो जो सेटअप्स है यहाँ पे पिन बार बना, हाई क्रॉस किया, मार्केट रैली कर गया। तो जो कैंडल्स है वो सारे टाइम फ्रेम पे बनते हैं। बहुत लोगों के यही क्वेश्चन आते हैं, सर इस टाइम फ्रेम पे चलता है क्या, उस टाइम फ्रेम पे चलता है क्या, तो या इस मार्केट में चलता है क्या। ये हो गया हमारा निफ्टी फिफ्टी, ये हो गया हमारा बीटीसी, बीटीसी में भी पिन बार बना, पिन बार का लो क्रॉस हुआ, मार्केट गिरा। सो बेसिकली कैंडल्स हर जगह होते हैं, टाइम फ्रेम इज जस्ट आपके ड्यूरेशन उस ट्रेड को होल्ड करने का। तो ये सबसे कॉमन मिस्टेक लोग करते हैं या बिगिनर्स करते हैं कि टाइम फ्रेम और you know crypto, forex या इंडियन मार्केट इसमें काम करेगा उसमें, सारे स्ट्रेटेजीज सारे मार्केट्स में काम करते हैं। बिकॉज डबल टॉप के ऊपर आप ट्रेड करते हो निफ्टी पे, तो आप स्टॉक्स में भी डबल टॉप पे ट्रेड करते होंगे, फॉरेक्स में भी डबल टॉप पे ट्रेड करते हो और क्रिप्टो पे भी डबल टॉप पे ट्रेड करते हो। सो बेसिकली सारा प्राइस एक्शन हर जगह वर्क करता है, बिकॉज इसका जो फाउंडेशन होता है, फाउंडेशन जो मार्केट प्राइस एक्शन का, वो बेसिस जिस पे होता है वो होता है बायर्स सेलर्स, इसी बेसिस पे होता है, ठीक है। सो प्राइस और बेसिकली ह्यूमन साइकोलॉजी, क्योंकि ह्यूमन से ट्रेड करते हैं, तो आप ऐसे डिफ्रेंशिएट मत किया करो, इसमें काम करेगा कि उसमें, सब में काम करेगा, ठीक है। सो ये हो गया एक पार्ट। अभी कैंडल्स पे थोड़ा चार्ट्स पे चलते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर देखो, जैसे ही अब मैंने क्या ऑब्जर्व किया, जब भी पिन बार्स बन रहे हैं ना रिसेंटली में, क्योंकि लाइव स्ट्रीमर्स का ये सबसे बेनिफिट होता है कि जब भी वो you know market को डेली उसको छः घंटा देखना पड़ता है, वो ट्रेड ले ना ले, छः घंटे मार्केट को देखते बैठो, तो इसमें एक ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छा होते जाता है, ऑब्जर्वेशन का गेम बहुत अच्छा होता है, बिकॉज आप बस मार्केट को जब देखते हो तो आप बिना ट्रेड के तो आपको समझते हैं कि ओके ये मैंने देखा, और फिर अंडरस्टैंडिंग मार्केट बिहेवियर वीडियो बनाते हो। तो जब बार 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 एक चीज़ रिपीट होते जाती है तो एक काइंड ऑफ स्ट्रैटेजी डेवलप होती है उस बेसिस पे। सो, इसको मैंने बैक टेस्ट फॉरवर्ड टेस्ट दोनों किया लाइव मार्केट पे, इसी बेसिस पे मैंने ट्रेड्स भी दिए। तो जब भी आप देखो यहाँ पे मैंने मार्क किया, अब ये पिन बार बना, ठीक है। अब पिन बार कहाँ पे बना, you know kind of यहाँ पे सपोर्ट लेवल थी, ये कैंडल का काइंड ऑफ ऐसा सपोर्ट था, यहीं से रिजेक्शन लेके बना। तो ऐसा नहीं कि बीच में कहीं भी पिन बार बना और उसको ट्रेड लिया, एक इंपॉर्टेंट मेजर रेजिस्टेंस सपोर्ट वहाँ पे होना चाहिए। उसके अलावा जब भी कोई रेजिस्टेंस या सपोर्ट क्रॉस होता है तब लिक्विडिटी और बढ़ती है। अब ऐसे बीच में से ही पिन बार बनेगा तो उस पर ट्रेड मत किया करो, बिकॉज सेल्स तो डेली हमेशा हर मिनट पे कुछ ना कुछ अलग कैंडल बनती है, बट मेजर कैंडल्स जो होते हैं बिहेवियर वो होना चाहिए रेजिस्टेंस सपोर्ट पे, राइट। सो ये कैंडल्स पे ध्यान रखना। अब यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, सपोर्ट पर ये पिन बार बनाया, राइट, सपोर्ट पर पिन बार बनाया। अब जैसे ही यहाँ पर इस कैंडल को देखोगे तो यहाँ पे ऐसा दिख रहा था कि ये कैंडल इसका हाई क्रॉस कर रहा है। पहले इस कैंडल ने इसका हाई क्रॉस किया, किया, किया और फिर इस, अब ऑब्वियस सी बात है इस कैंडल सपोर्ट पे बना, बायर्स एंटर हुए, इसका हाई क्रॉस किया, तो कितने ज़्यादा बायर्स यहाँ पे एंटर हो चुके थे, राइट। तो जैसे ही इस कैंडल का टॉप, मतलब ये जो कैंडल की जहाँ पे बायर्स एंट्री करते विच इज़ इस पिन बार के टॉप को जैसे ही मार्केट क्रॉस करता है तब बायर्स एंटर करते हैं। तो जैसे ही इसका मार्केट वापस आप क्रॉस करता है, चाहे तो आप क्लोजिंग पे ले सकते हो, क्लोजिंग पे और कॉन्फिडेंस आता है, या जो भी लेवल होती है उसको थोड़ा सिग्निफिकेंटली क्रॉस करता है तब कर सकते हो। स्टॉप लॉस उस क्रॉसिंग लेवल के ऊपर लगा सकते हो जहाँ पे आपको लगे कि ये जो स्टॉप लॉस है वो सही अमाउंट पे, ऐसे इसमें कुछ फिक्स नंबर्स नहीं होता, जो भी आपको लगे कि यार वॉलेटिलिटी ज़्यादा है तो स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा रखा, वॉलेटिलिटी कम है ट्रेंडिंग हो सकता है स्टॉप लॉस थोड़ा कम किया, डिपेंड करता है अलग अपने अपने स्ट्रैटेजी स्टाइल के ऊपर, राइट। सो यहाँ पर एंट्री जैसे ही बनी, अब देखो जैसे ही यहाँ पे मार्केट ने क्रॉस किया, मार्केट कितना परसेंट गिरा, यहाँ से मार्केट गिरा। अगर आप बेसिकली ये भी देखोगे 43 पॉइंट्स गिरा, विच इज़ बहुत अच्छा मूव है 43 पॉइंट्स। अगर यहाँ पे आप स्टॉप लॉस थोड़ा इस कैंडल, वैसे तो बहुत हाई यहाँ पे स्टॉप लॉस लग रहा है, बट यहाँ पे अगर समझो स्टॉप लॉस हंट भी हुआ मार्केट, अब यहाँ पे 43 पॉइंट्स मिले, या तो कोई बुक करता है, कोई ट्रेल करता है, कोई होल्ड करता है, आप stop loss entry cost to cost पे लगा रहे हो। अब मार्केट आता है यहाँ पे आपका stop loss cost to cost आपने लगाया, कॉस्ट टू कॉस्ट को हिट करता है और वापस मार्केट ऊपर जाता है और नीचे आना शुरू करता है। चाहो तो आप री एंट्री कर सकते हो, या डिपेंड्स अपॉन यू, या तो यहाँ बुक करो या तो री एंट्री करो, वापस री एंट्री करते तो मार्केट वापस हंड्रेड पॉइंट्स गिरा। तो वो तो बेसिकली बात है कि मार्केट जब वॉलेटाइल होता है तो बड़े टारगेट्स देने के पहले आपको थोड़ा परेशान करता है, बट यहाँ पे मार्केट का जो डायरेक्शन है वो इंपॉर्टेंट है। वॉलेटिलिटी एक बार आएगी, दो बार आएगी, बट डायरेक्शन उसके बाद कहाँ गया ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। सो यहाँ पे एक बार वर्क किया, ओके। तो यहाँ पे बात करते करते मुझे एक और बार यहाँ पर भी स्पॉट हो गया, एक और पिन बार बना, मार्केट ऊपर जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, बायर्स यहाँ पे आ रहे, इस कैंडल का हाई, ठीक है, इस कैंडल का हाई जैसे ही क्रॉस हुआ फिर बायर्स यहाँ पे एंटर हुए, मार्केट ऊपर जाता जा रहा है, जाते जा रहा है, जैसे ही इस कैंडल का लो क्रॉस हुआ मार्केट नीचे गिरा। अब यहाँ पे वन मिनट आपको बहुत एज देगा बिकॉज फिफ्टीन मिनट पे एनालाइज, फिफ्टीन मिनट पे मार्केट्स को देख रहे हो, वन मिनट आपको बहुत क्विक एग्जीक्यूशन देगा स्मॉल स्टॉप लॉस के साथ। ये मार्केट ने बहुत स्मॉल स्टॉप लॉस के साथ हमने लगाया, लो क्रॉस किया और ट्रेल करो, जो भी पकड़ो, फिफ्टी थ्री पॉइंट्स का मार्केट ने टारगेट दिया। अब देखो डिपेंड करता है वो कैसा स्टॉक है, क्रिप्टो है, फॉरेक्स है, डिपेंड करता है मूव पे, लिक्विडिटी पे। अगर आप देखोगे इंडियन मार्केट्स ज़्यादा एक पर पॉइंट फाइव परसेंट के अंदर ही मेजोरिटी ऑफ टाइम्स रहता है। तो पॉइंट फाइव परसेंट जो भी इंडियन मार्केट का होता है विच इज़ एटी सिक्स पॉइंट्स, तो अगर आपको फोर्टी फिफ्टी पॉइंट्स भी मिलते जाए ना तो बहुत अच्छी बात होती है। बिकॉज अगर आप देखोगे सेवनटीन थाउजेंड का you know nifty around चल रहा है तो उसका वन परसेंट वन सेवेंटी होता है और point five percent is approx eighty five, right. तो एटी फाइव एक पूरा मूव हो जाता है जो आपको दिन में मिल मिल सकता है मेजोरिटी ऑफ टाइम। तो उसके आसपास आपको फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट जो भी मिले वो काफ़ी you know अच्छा माना जाएगा। लाइक निफ्टी के लिए थर्टी फोर्टी पॉइंट्स के आसपास जो भी एक मूव आता है उसमें अच्छा माना जाता है। बैंक निफ्टी के लिए आप उसको हंड्रेड पॉइंट्स कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। सो ये यहाँ पर हुआ, ये टॉप क्रॉस किया, मार्केट फिर गिरा। अब मैं टाइम फ्रेम चेंज नहीं करूँगा वरना चार्ट फिर रिसेट हो जाएगा, आपको सिर्फ फिफ्टीन मिनट में मैं दिखाते जा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर ये फेल हुआ, ठीक है, यहाँ पर ये फेल हुआ क्योंकि इसने पहले लो क्रॉस किया, ठीक है, पहले लो क्रॉस किया, फिर जाके इनका एसएल खाया होगा या मे बी अपनी एंट्री ट्रिगर की होगी, और फिर उसके बाद मार्केट ने नीचे आया, ऊपर गया और फिर यहाँ पे रैली करता गया। सो काइंड ऑफ यहाँ पे आप बोल सकते हो एक बार फेल हुआ, यहाँ पे दो बार वर्क किया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर, अब यहाँ पर मैंने ये बॉक्स क्यों ड्रॉ किया, बिकॉज ये साइडवेज मार्केट था। आप अगर यहाँ पे सपोर्ट ड्रॉ करोगे, राइट, ये सपोर्ट ड्रॉ किया और यहाँ पर ये रेजिस्टेंस ड्रॉ किया, आपको दिखेगा कि मार्केट यहाँ पर साइडवेज हो चुका है। तो अगर आप साइडवेज मार्केट में दुनिया की कोई भी स्ट्रैटेजी लगाओगे ना तो वो लॉस ही देगा, राइट। तो यहाँ पे आपको pin bar, pin bar, pin bar, pin bar दिखाएगा। तो आप क्या गलती क्या करते हो, सिर्फ एक पिन बार के बेसिस पे आप ट्रेड लेना शुरू करते हो, बट आपको मार्केट सेंटिमेंट भी समझने की बहुत ज़रूरत है, बिकॉज साइडवेज मार्केट में आप ट्रेड लोगे जस्ट बिकॉज एक पिन बार बन रहा है और एसएल बार बार खाते जाओगे, ठीक है। यहाँ पे वो बात याद रखनी, इसलिए मैंने इसको मार्क किया था। उसके बाद देखते हैं तीन में से दो बार काम कर गई, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पर भी पिन बार बना है, रेजिस्टेंस पे बना है, बट यहाँ पे आपकी कोई एंट्री ट्रिगर नहीं हुई थी, लाइक एंट्री इसको ट्रिगर नहीं बोल सकते। अगर ये ऊपर जाके फिर गिरता तो बहुत अच्छा यहाँ पे फॉल देता, बट यहाँ पर भी kind of pin bar fail हुआ है और मार्केट नीचे गिरा, ठीक है। तो उसके बाद देखते हैं कहाँ पे, ये देखो परफेक्ट, यहाँ पे एक और काइंड ऑफ पिन बार बना, ये वाला, इसका लो मार्क करो, लो मार्क किया, जैसे ही यहाँ पे एंट्री ट्रिगर हुई, एंट्री ट्रिगर हुई इस लो पे लॉन्ग किया, देखो यहाँ पे, और इसने भी आपको काइंड ऑफ 80 पॉइंट्स के टारगेट दिए with very small S L four points का, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पर देखो, सेम डे पे लो क्रॉस किया, ठीक है, लो क्रॉस किया, यहाँ पे आपको एंट्री ट्रिगर की, अगेन ये सपोर्ट जोन था, मेजर सपोर्ट जोन था, लो क्रॉस किया, एंट्री ट्रिगर की और जैसे ही वापस एंट्री ट्रिगर करके रिवर्स हो गया, अपने यहाँ पे फिर लॉन्ग किया, उसके बाद स्टॉप लॉस इस कैंडल के नीचे लगा लो या समवेयर कंफर्टेबली जहाँ पे भी आपको लगे वन मिनट पे जाके, और इस ट्रेड ने फिर आपको डे हाई तक पकड़ो, वन फोर्टी पॉइंट्स दिए। तो अभी ये पाँच में से पाँच पाँच में से सिर्फ एक बार फेल हुआ है, राइट। उसके बाद let's see, और यहाँ पर देखो फिर से लो क्रॉस किया और जैसे ही आपकी यहाँ पे एंट्री ट्रिगर हुई, रिवर्सल आया और यहाँ पे फिर आपने लॉन्ग किया, फिर ने स्टॉप लॉस कंफर्टेबली लगा दो और टारगेट्स आपको फिर चलो मान लेते हैं आप ये हाई रख रहे हो sixty five, target to ninety, target three day high hundred and thirty six, सारे टारगेट्स हिट किया, ठीक है। और के बाद फिर से यहाँ पे देखो लो क्रॉस किया, हंड्रेड पॉइंट्स यहाँ पर भी मूव किया। तो देखो बाकी मैनेज पे आता है कि आप ट्रेड कैसे मैनेज करते हो, के, कैसे यूज़ करते हो, क्योंकि क्या होता है कई बार मैंने ऑब्जर्व किया स्ट्रैटेजी देते हो तो लोग ब्लाइंडली उस पर ट्रेड करने लगते हैं, बट आपको अंडरस्टैंड करना है स्ट्रैटेजी को। रट्टा मारोगे लॉसेस करोगे, अंडरस्टैंड करोगे कि कैसे एक पिन बार क्रॉस होने पे सब you know market में सेलर्स है, पिन बार बना, इसका लो क्रॉस हुआ, बहुत ऑब्वियस है कि इस स्ट्रैटेजी काफ़ी फेमस है, हर कोई आके यहाँ पे पुट खरीदेगा, ये लोग फंस गए, अब मार्केट शॉर्ट कवरिंग दिया। यहाँ पे देखो लो क्रॉस हुआ, पुट लिया, फंस गए, शॉर्ट कवरिंग दिया, लो क्रॉस हुआ, पुट बाय किया, फंस गए, शॉर्ट कवरिंग हुआ। तो ये पॉइंट्स आपको एक थ्योरी अंडरस्टैंड करनी है कि ऐसे टाइम पे क्या होता है। कई बार ये काम भी करता है, जैसे यहाँ पे पिन बार बना, सपोर्ट पे हाई क्रॉस हुआ, रैली किया, बट वहाँ पे हमने जो पार्ट वन बनाया वो इस सक्सेसफुल, ये कैसे सक्सेसफुल होता है हाई क्रॉस होने पे, उस पे बना है। अब ये जो स्ट्रैटेजी हम कैसे इसका एडवांस कि ये जब फेल होता है कितनी बड़ी रैली कर सकता है फेलियर पे, हमने वो बनाया। ये बात कांस्टेंट है कि ये जब भी कैंडल बनती है वॉल्यूम बहुत बड़ा आता है, लेकिन थोड़ा आपको बड़े टाइम फ्रेम पे इसको फॉलो करना पड़ेगा ताकि आपको स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाके एंट्री लेकर उस बड़े टाइम फ्रेम पे आप डायरेक्शन समझो, स्मॉलर टाइम फ्रेम पर लेके जाकर एंट्री करके टारगेट उस हिसाब से ले सकते हो। सो यहाँ पे एक दो तीन चार, फिर यहाँ पे ये पाँच, ये छः, तो छः बार ये वर्क किया और फेल बस एक बार हुआ जो कि यहाँ पर था, राइट। ये सिर्फ एक बार फेल हुआ इस पूरे सिनेरियो में, पूरे लास्ट चार्ट पर जितने ट्रेडिंग सेशंस दिख रहे हैं उस बेसिस पे। सो, आप भी ट्राई करना, बैक टेस्ट करना, फॉरवर्ड टेस्ट करना, पेपर ट्रेड करना, तुरंत अप्लाई करने के पहले इसको थोड़े दिन प्रैक्टिस करना, समझना और फिर इसको अपने you know जो भी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज होती है आपकी उसमें एक ऐड कर देना, एक अच्छा आपको एज देगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना, आपके क्या थॉट्स है कमेंट में बताना, कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट में बताना। Thank you so much for watching, see you tomorrow.